जागिश्वर्धाम उत्राखंड की ओलमुड़ा जिल्ला के अंदर आता है। यह मंदीर ओलमुड़ा से 35 किलमीटर दूर स्टीथ है। यह मंदीर बारा जोती लिंगों से एक आपना पेहचन रगता है। माना जाता है इस मंदीर भगवांची और सब्तरुशियों ने दपश्या की थी। अलाकि मंदीरों ने मंदीर का कला को हम ध्यान से देखे। एसा प्रतीत होता है। यह मंदीर साथवी सती से बारावी सती का मैध्य बना। इसलिए भगवांची सब्तरुशों का द्वारा एक दपश्या से कमजर लगते हैं। बात करें हम जागेशनर मंदीर की मंदीर को बनाने कार्या कत्यूरी मंदीर FIFA को दgyा गया थी। किकत्यूरी राजां को द्वारा केई मंदीरों की बास्तु कला और सही सामान हैं। इसका उधटरन हम माने है पाकिषवर की पाकिषव की तेशिल गरुड में स्तीत बेशनत मंदिर को हम ले सकते हैं। भारतिय पूर्य तक्त्रों को हम मानें यहां मंदिर कुट्यूरी राजा को कुट्यूरी राजा का द्वारा श्तापित किया गया था। जो की बाद में फिर चंद्रवंक्स का राजा इसका देखरे किये थे। देवद्यर की घने जंगलों के बीच में यह मंदिर भगवन सिप को समर्पी थे। इसमें डेट सो छोटे छोटे मंदिर एक ही जगा पर स्तीत है। इसकत्युरी राजा को पास्तु कला का उधारा जागेश्वर में एह नहीं। अपेतु अड्मूलवा यह अलग-अलग स्तान में स्तीत है। जिसकी संख्या चार सो से ज़्यादा है। जैसे ही आप जागेश्वर मंदिर मंदिर यह अर्धाम पर पहंचोगी। आपको एक मंदिर में कई तेरह के अलग-अलग मंदिर मिलेंगे। यह मंदिर कुछ इस तेरह से हैं। जिसमें पहला दंतेश्वर, चन्डी, पुबेर, मृतिंजय, नो, दुर्गा, नवा, पिरामीड, और पूर मंदिर सामिल है। जिसमें दंतेश्वर मंदिर, नाकेश्वर का सबसे बड़ा मंदिर खामिल है। ऐसे इस मंदिर को एनालाइज करें। ऐसा नहीं लगता है कि एक जवान में यहां पुजय की जाती होगी। क्योंकि अधिकांस मंदिर के द्वारों इतने छोटे हैं। पुजयरी भी नहीं बेट सेकता है। और इस मंदिर की वास्तुपला इतना प्रवापशाली है कि प्रवापशाली नहीं टिकती है। जो इस बात का समर्थन करें। जो पुजय जैसे धर्मिक गतिविदियां होती होंगी। इस धर में कुछ मंदिरों का आकार, आकार और स्तीती प्रमादिप पिंडों पर थापित है। कि उस समय के हिसाब से काफी आधुनिक लगता है। दोस्तों आप लोकोंने बड़े आकार की उपर लगी लकडी की छट को देखा होगा। इसे इसके लिए लगाया जाता है। ना कि इस मंदिर में नेपाली और तिब्वतियों का प्रवाब देखें। विसल देवदारों के खने जंगलों की बीच पर ये स्तीत। मंदिर में एक दो तनेक बाला विसल देवदार की बुक्ष भी है। कहते हैं इस रुख्षी पर इक्रमा करने से मौनो कमना पूरी होती है। धान की समय में जागेशर मंदिर के अपर बहती बरबबारी होती है। तब मंदिर और फ़हावना और अजरत से भरा वादिक पी है। एसे घने जैंगलों में स्थीद होने के कारण जागेशर धाम बिद्वनों की नजर से हमेशा चुपर हो। बरना हम इस मंदिर के बारे में और कुछ भी जान सकते। क्यूंकि अच्छा नक्स इस मंदिर की बड़े तेलारने में फ्यल जाना है। जहशक की आज संक्यत करता है। और दूसरा कारण इस मंदिर की बारे में अभी भी तठीक जानकारी प्राप नहीं है। दोस्तों आशा करता हूं यह एपिसोड आपको काफे पसंद आया होगा।